दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल PK EDUCATOR में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ राहत की खबर देने वाला हूं। एक बजट पास हुआ था एक सौ पचहत्तर दशमलव तीन सात करोड़ का, दूसरा बजट भी जो है लगभग दो सौ सैंतीस करोड़ के आसपास जो बजट है उसको भी जुटाया जा रहा है। पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग या शासन की तरफ से कहें तो और छात्रों की फीस वापसी होना स्टार्ट हो जाएगी अगर दो सौ सैंतीस करोड़ का बजट जुटा पाया गया तो। क्या है पूरी न्यूज़ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो आप वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा। और उससे पहले यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करिए यूपी स्कॉलरशिप से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए। तो चलिए चलते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल PK EDUCATOR में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जो काफ़ी दिनों से छात्रों की शुल्क प्रतिपूर्ति और फीस वापसी नहीं आ रही है, चाहे किस भी कैटेगरी के हों आप, जनरल, ओबीसी, एससी, माइनॉरिटी, ठीक है। तो जनरल, एससी, माइनॉरिटी की बात करेंगे कि उनकी scholarship जो बहुत दिन से रुकी हुई है, लगभग जनवरी से नहीं आई है उसके बाद से, तो वो अब कब से आना स्टार्ट हो जाएगी दोबारा जिन छात्रों की अभी तक नहीं आई है, और क्या सेकंड इंस्टॉलमेंट आ सकती है, ये बात करेंगे। साथ ही ओबीसी के लिए बात करेंगे कि जो बजट एक सौ पचहत्तर दशमलव तीन सात करोड़ का पास हुआ था तो वो किस दिन से उनके खातों में आना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करिए यूपी स्कॉलरशिप से जुड़े किसी भी छोटे या बड़े अपडेट के लिए। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो किस दिन से स्कॉलरशिप आप लोगों की आना स्टार्ट हो जाएगी दोबारा, यह जानने के लिए आपको जाना है अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र पर, और यहाँ पर आपको टाइप करना है latest job for you dot com, जैसा कि आपको यहाँ पर नज़र आ रहा होगा। और ये लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी, आप वहाँ से डायरेक्ट visit कर पाएंगे। तो इस तरह जब क्लिक कर देंगे सर्च करके तो कुछ इस तरह की website आपके सामने ओपन हो जाएगी latest job for you dot com की। इस तरह की जब website आपके सामने ओपन हो जाए तब आपको नीचे जाते हुए यहाँ पर ऑप्शन नज़र आ जाएगा यूपी स्कॉलरशिप चेक बैंक का, उस पर कर देंगे आप क्लिक। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर और नीचे सबसे नीचे जब जाएंगे यहाँ पर बहुत ढेर सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, यूपी स्कॉलरशिप के सारी अपडेट मिल जाती है वो भी सबसे पहले। तो यहाँ पर सबसे नीचे आपको जाना है, यहाँ पर ऑफिशियल website नज़र आएगी, उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह की कुछ ऑफिशियल website आपके सामने ओपन हो जाएगी। तो इसमें आपको नीचे जाना है और न्यू टाइम टेबल देखिए यहाँ पर जो आई है सबसे लेटेस्ट उनतीस जनवरी को, उसको आपको कर लेना है ओपन। तो जैसे ये डाउनलोड होकर ओपन हो जाएगी तो यहाँ पर देखिए पूरा आपके सामने यहाँ पर समय सारणी ओपन हो जाएगी, तो आपको नीचे चले जाना है और यहाँ से आपको देखिए मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए सारी डिटेल दी गई है। ये डिटेल केवल बता दूं मैं, जनरल, एससी, एसटी और माइनॉरिटी स्टूडेंट्स के लिए है। ओबीसी वालों की इसमें कोई न्यूज़ नहीं है, उसके लिए हम अलग से बताएंगे कि जो उनका बजट पास हुआ था वो किस दिन से आना स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए जो जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर से लॉक डाटा के आधार पर एनआईसी की राज्य इकाई से मांग सृजित कराई जाएगी, वो पाँच मार्च तक कराई जाएगी, ठीक है। और जनपद पाँच मार्च के बाद से आपकी scholarship आना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो पाँच मार्च से scholarship आना स्टार्ट हो जाएगी, इसलिए यहाँ पर आप प्रूफ के साथ देख सकते हैं। और देखिए बीस मार्च दो हज़ार बीस तक सभी छात्रों की scholarship आ जानी है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए लिखा भी गया नीचे कि उपरोक्त समय सारणी के अनुसार वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस सत्र के भरे गए आवेदन पत्रों का वरीयता क्रम छात्रवृत्ति नियमावली दिनांक तीस एक दो हज़ार उन्नीस उन्नीस निर्धारित किया जाएगा। सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई। तो आपको यहाँ पर देखना है कि जो आपकी scholarship है वो पाँच मार्च के बाद से scholarship आना स्टार्ट हो जाएगा। तो जिनकी अभी तक नहीं आई है वो परेशान ना हो। और रही बात ओबीसी के छात्रों की, तो ओबीसी छात्रों की अगर बात करें तो उनका बजट पास हो गया है एक सौ पचहत्तर दशमलव तीन सात करोड़ का। कुछ स्टूडेंट्स कह रहे थे कि सर क्या पता कहीं न्यूज़ नहीं है, पास हुआ है नहीं, तो हंड्रेड परसेंट आपका बजट पास हुआ है। हाँ, वो अभी आपके खातों में आना स्टार्ट नहीं हुआ है, तो वो एक निश्चित कार्रवाई होती है। शासन से पहले बजट मिलता है पिछड़ा और कल्याण विभाग को, फिर वो अपनी पूरी जो वरीयता क्रम है वो सारा चीज़ें तैयार करके वो ये देखेंगे कि कितने परसेंट तक वालों को फीस वापसी की जा सकती है। ये सारी चीज़ें देखने के बाद बहुत जल्द आप लोगों की भी फीस वापसी हो जाएगी। और ये भी आप लोगों का भी जो है वो बीस मार्च के पहले पहले सब हो जाना है। जैसे कि जनरल, एससी और माइनॉरिटी में पाँच मार्च से शुरू हो जाएगा, बीस तक सबकी आ जाएगी। वैसे ही आपका भी होना है कि बीस मार्च से पहले ओबीसी के छात्रों की भी वो फीस वापसी हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।